हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बताऊंगा किस तरीके से आप ek phone me double whatsapp kaise chalaye, how to use two whatsapp in one phone. Ek phone me 2 whatsapp को चलाने के लिए मैं आपको दो से तीन तरीका बताऊंगा जिससे आप ek phone me दो से तीन whatsapp को इंस्टॉल इजीली कर पाओगे। तो सबसे पहला तरीका होता है, आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है whatsapp. जिससे आप whatsapp को सर्च करते हो तो यहाँ पे आपको whatsapp का एक ही ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आप whatsapp का एक और वर्जन को इंस्टॉल कर सकते हो। ये आप whatsapp का ऑफिशियल ऐप है, whatsapp का नाम है whatsapp बिजनेस। जैसे आप whatsapp बिजनेस को सर्च करोगे यहाँ पे आपको whatsapp का एक और वर्जन देखने को मिल जाता है। ये whatsapp का ऑफिशियल वर्जन है, इस पर आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आप इसको नॉर्मल whatsapp की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इसे आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे ये इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो आप इसको इंस्टॉल करके इस पर लॉगिन कर सकते हो, आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिल जाता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मैं whatsapp का ऑफिशियल वर्जन यूज़ करूं, जैसे कि आप लोग सकते हो ये मेरा एक whatsapp का वर्जन यहाँ पे इंस्टॉल है, आप चाहते हो कि मैं यही वाला whatsapp को एक और तरीके से लॉगिन कर पाऊँ, whatsapp बिजनेस को यूज़ करना नहीं चाहते हो, तो आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होगा सेटिंग, तो आपके फ़ोन के सेटिंग ऐप को ओपन करना है। जिसे आप फ़ोन के सेटिंग ऐप को ओपन करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टॉप पे सर्च वाला ऑप्शन मिलता है, आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, A P P space C L O N E, आपको ऐप क्लोन सर्च कर लेना है। जिसे आप ऐप क्लोन को सर्च करोगे यहाँ पे आपको ऐप क्लोन वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको ऐप क्लोन पे क्लिक करना है। इसे आप ऐप क्लोन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको whatsapp शो कर जाएगा। तो आपको इस वाले ऑप्शन को ऑन कर लेना है। इसे आप ऑन करोगे आपका जो डुप्लीकेट whatsapp इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ आपको थोड़ा सा वेट करना है, duplicate icon added to desktop. यहाँ देख सकते हो हमारा सेकेंड whatsapp इंस्टॉल हो चुका है। मैं आपको दो तरीका बताया। सबसे पहला तरीका होता है आपको whatsapp का बिजनेस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। ये whatsapp का सेम टू सेम वर्जन है, ऑफिशियल वर्जन है, कोई भी थर्ड पार्टी ऐप नहीं है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। आपको whatsapp बिजनेस ऐप को ओपन करना है, अग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यूज़ डिफरेंट नंबर, तो यहाँ पे आपको यूज़ डिफरेंट नंबर पे क्लिक करना है और अपना सेकेंड नंबर को यहाँ पे एंटर करके लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। और मैं आपको दूसरा तरीका बता दिया, ऐप क्लोन करना है। इसे आप ले सकते हैं, मैंने एक ऐप को क्लोन किया है whatsapp, इस पर आपको लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको अग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और अपना थर्ड मोबाइल नंबर को या फिर सेकेंड मोबाइल नंबर को एंटर करके यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन के सेटिंग ऐप पे ऐप क्लोन वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सर्च करना है डुअल ऐप। इसे आप डुअल ऐप को सर्च करोगे यहाँ पे आपको डुअल ऐप वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको डुअल ऐप पे क्लिक करना है। इसे आप डुअल ऐप पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको whatsapp शो कर जाएगा, तो आपको उसको ऑन कर लेना है। मेरा यहाँ पे डुअल ऐप वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है क्योंकि मेरा यहाँ पे वीवो का फ़ोन है। अगर आपका सैमसंग का फ़ोन होगा या फिर रेडमी का फ़ोन होगा तो यहाँ पे आपको वो वाला ऑप्शन शो कर जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको ऐप क्लोन या फिर डुअल ऐप या फिर क्लोन ऐप वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है फ़ोन के सेटिंग में, तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, डुअल ऐप या फिर सर्च कर लेना ऐप क्लोन। जैसे आप ऐप क्लोन सर्च करो यहाँ पे आपको बहुत सारा एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कोई भी एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि इस एप्लीकेशन का नाम है two accounts dual app space, तो आपको इसको इंस्टॉल करना है। इसका मतलब ये है कि इससे आप दो एप्लीकेशन को रन कर पाओगे, टू अकाउंट, ठीक है। सो फ्रेंड, इसी तरीके से आप एक फ़ोन में दो whatsapp को चला सकते हो, यूज़ कर सकते हो। सो वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।